आजकल बैंगन भिंडी का भाव देखा है कामवली बाई की जबान की तरह बढ़ता ही चला जा रहा है कुछ दिनों बाद सुंगने को भी नहीं मिलेगी सोने से भी ज्यादा केमती हो गई यह सबजियां सोचती हूँ तेरी शादी में सोने की जगर सबसियां खरीदू मा, हजान पार मैंने आपसे कहा है शादी की बात करके बोर मत करो हाँ हाँ बोर तो लगीगी ना बड़े होने की बात मा को पूछता कौन है मा, आपको इस वक गड़े मुर्दे उखारना जरूरी है क्या खुशी खुशी जाओ ना, मेरा मुर्द क्यों खराब कर रही हूँ चिक्की की शादी हो गई, मिकी की शादी हो गई सबिता के घर में तो नाती पोती भी खेलने लगे तेरी शादी का सपना देखकर मैंने गुना कर दिया जिंदिगे पर बिना शादी के तुझे घर में बिठा के रखना है मा, आप चाहे कुछ भी बोलो, मैं अपने इरादा नहीं बदलने वाली तू क्यों इरादा बदलेगी, मत बदल पाजवाले ललन के लली को देख, मातर तीन दिन छोटी है उसकी पिछले मेंने शादी हुई, और पती के साथ वाशिंग मशिन चली गई मा, उसका नाम वाशिंग मशिन नहीं वाशिंग्टन है मेरे लिए दोनों एक जैसी ही है, मेरे नसीब में तो वाशिंग मशिन नहीं लिखी है चब से टैब बुक पे उसकी 32 निकाली वी फोटो देखी है, आग लग गई मुझ में अंगुठा चाहा, घर से कभी बाहर नहीं निकली और हनीमून मनाने सीधे चली गई वाशिंग्टन, टैब बुक पे फोटो देखो उसकी मा, शादी करके फोरण में हनीमून मनाना और सोशल मीडिया पर अपनी पिच्चेज अपलोड करना, ये कोई महान काम नहीं हो के? इसके बदले अपने करियर पर फोकस करना और कुछ अचीव करना ये महान काम है हाँ, हाँ, दुनिया में तुम्ही तो एक महान बच्ची हो, अगर तुम पढ़ोगी नहीं, तो दुनिया में उथल पुथल हो जाएगी और मेरी इच्छा तो तुमारे लिए कुछ है ही नहीं मा, कुए के में धक हो क्या, घूम फिरकर एक की बात पर रहा चारते हो, शादी, शादी, शादी भाई साब, आपकी शादी हो गई है? नहीं दीदी, अब तक कुवा रहा हूँ मुझे देखो, मैं देखने में खुबसूरत हो ना अब कैसे करेंगी क्या शादी? शादी वले ब्रोकर से बात करती हूँ, अच्छे-च्छे लड़के उसके पास, देशी है, विदेशी है, सब तरह के हैं मा, मैं जब से बैटी हूँ, तब से आप शादी की रट लगा रहे हूँ अगर आपने एक बार भी और शादी का नाम लिया ना, तो मैं इस ओर्टों से कूट कर भाग जाऊंगी कूट जा बेटा, कूट जा, रोक कौन रहा है तुझे, तु कूट जाएगी न तो जञजटी खतम अच्छा बताओ, आप धोग क्या खाएंगी क्या? नई, सोडा जयदा होता है, तो टॉपिक क्यों चेंज कर रही है? आपकी बस रास्ते में कहीं रुके की नहीं, आपको जो खाना अभी खालो और ना भूके रह जाओगे मेरी फिकर छोड़ो और अपनी शादी कर ले पापा से कहना चाय में चीनी कम पत्ती स्यादा डालें, कम से कम उससे अपका दिमाग तो चलेगा उनकी तो बात भी मत कर, उनकी वज़े से आज ये दिन देखना पड़ रहा है मान लो न, कि मेरी शादी हो गई रच्चू, ये खुश खबरी तुने मैचे पहली क्यों नहीं दी तरस गई थी मैं ये सुनने के लिए मान सबसे पहले तो आपने ये सास बहु का ड्रामा देखना बंद करो बिना ड्रामा के आपके जुन्दिगी नहीं चलती क्या अरे रे रे बस निकल गए तेरी शादी के चक्कर में अरे बस नहीं चूटी है मादा घंटा पहले पहुच गए है अंटी जी पैसे अर्चू, इसके मुँपे पैसे मार दे बहुत बोलता है अरे मा पहले समान तो उतारने दो चेक कर ले सब कुछ ले लिया ना ठीक से अरे मा सिर्फ दो ही बैग है कितना हुआ भीया? वे तो सत्तर है लेकिन सौ दे दीजी सौ रुपे क्यो दू? लगज भी तो रखा हुआ था और यहां से खाली वापस जाना पड़ेगा अरे बैग सर पर उठा कर लाया क्या? तीस रुपे मांग रहे हैं, दहेज थोड़ी मांग रहे हैं ज्योंदा बोला ना तो चमाट पारोंगी जिस खोड़ना चिर्प लोगो की मुह नहीं लगते अकाउंट चेक कर, तेरे अकाउंट में 70 रुपीज आ गया ना? मैडम, बोस आपको बुला रहे हैं, अर्जन काम है हलो, सर, सुन्दर बोलो, सीओ के ओफिस से, सर आपका काम खतम कर दिया है और रिटरंस तो फाइल नहीं किया ना? हाँ सर, रिटरंस पे फाइल कर दिया है बेवक्कूप क्या सर? मंतरी जी को 10 करोड का गिफ्ट मिला था, उसका क्या हुआ? मैं तो भूली गया, सर, कल सुवे तक कर दूँगा, सर कल सुवा नहीं, आज करो, मंतरी जी नाराज है अगर इंकम टेक्स की रेड पढ़ गई तो उनका पूरा पॉलिटिकल करियर बरबाद हो जाएगा और उनके साथ हम सभी को जिल जाना होगा ऐसा नहीं है, सर ऐसा ही है अच्छा, एक बात बताओ, इस वड़ तुम आफिस में ही हो नहीं, सर, मैं तो घर की तरफ जा रहा हूँ तो सीधा यूटन मरो और आफिस जाकर काम पुरा करो ठीक है, सर, मैं वापस जारता हूँ आज आते कुरा ते दूंगा वापस जारता हूँ हाँ? साइब, एक मिनट हूँ? हाँ, तमारा कुरियर है हाँ, स्वारी हूँ? हाँ, स्वारी हूँ? प्रैक्टिस करोगे, ये, पापा आ गए कार्थिक, ए, पापा कैसा है मेरा बेटा, तो आज स्कूल में क्या किया? आज में मुर्गा बना था पापा फेर मुर्गा बने? कितने अंडे दिये तुमने? मुर्गा अंडे नहीं देता पापा अरे वाह, स्मार्ट हो गयो मुर्गी देती है अचला, खाना लगा दो, बहुत मस्ती करने लगे ओ आजकल आप कहीं बेटा हूँ कार्थिक, ये सब छोड़ो और पहले खाना खालो ना, ना, ना कार्थिक के लिए एक अच्छा सा डे केर मिल गया है अगले हफते से भेज सकते हैं तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आती है क्या? उसे वाह नहीं डालेंगे इसे डे केर में भेजने से आखर तुम्हें प्रॉब्लम क्या है? मैं कब तक ऐसे काम छोड़कर घर में बैठी रहूंगी? घर में पैसे की कोई कमी है क्या? मैं कमा तो रहा हूँ कार्थिक के पैदा होने से पहले मेरा अपना करियर था इस तरह सब को छोड़कर बैठना मुझे अच्छा नहीं लगता इससे तो अच्छा होगा कि तुम नौकरी छोड़कर घर में बैठाओ मैं कमा कर लाती हूँ मुझे मत रोका करो पहले ही मेरा दिमाग खराब है थोड़ा शांती से खाना खाने दो अगर करियर ही बनाना था तो शारी क्योंकि बच्चा क्यों पैदा किया तुमने कहा था ना कुछ सालों के बाद काम कर ले ना ए कार्तिक यह तुम्हारा फ्रेंड है ना वो अपने ममी बापा के साथ घूमने गया है उसने फेसबुक पर फोटो डाले है अच्छे आए बहुत दुआए यह जब चल अंडे चल अच्छा अचला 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 धर्माजा खुलो प्लीज धर्माजा खुलो अचला ना आप में ताम करकर रख दिया है आसने रोस के चीचिचिक! के चीचिचिक! के चीचिक! के चीचिक! सुनाए माँ बारिश होने से मौसम काफी ठंडा हो गया है किस पर बिचलिया गिरा रही है? खूब मज़े कर रही है हाँ? हाँ हाँ क्यों नहीं तरह बॉइफरेंट जो है यहाँ पर अच्छा उसके साथ फुल मस्ती हो रही है उसने तुझे पताया नहीं? चल जूटी अच्छा बाइदवे तेरे ओफिस वाले क्रश का क्या हुआ? उसके साथ तेरे दाल कली है नहीं? वहाँ तो सूखा पड़ा होगा यार मुझे देखते है उसकी हवा निकल जाती है समझने आता वो क्राइम रिपोर्टिंग कैसे करता होगा तो तू उसे प्रपोस कर दे कोई सादा नहीं यार जब देखो नेगेटिव बाती करती है अच्छा सून काबर्ड मेना एक रेड कलगा टॉप है वह बहुत लगी है आज ओफिस वही बेंग कर जाना तेरी लोट्री लग जाएगी कैसे मुझ पर भरोसा है मेरी बात मानेगी तो शादी भी हो जाएगी और बच्चे भी हलो रचना क्या हुआ चुक्की हो गई असल मैं मैं अभी सपने बच्चों के नाम सोचने लगी थी अरे वात तू मुझ से भी स्यादा फास्ट है तू सच में बहुत चाल है अच्छा मुझे अपडेट देती रहना हम ओके बाइ और सुन रेट्टो पे नाम सुला बाइ प्राइ लगा प्राइ लगा लगा लाइ लगा आपने नमबर नोट किये है? महारानिया जल्दी कैसे आ गई? आज कोई फैंसी रस कॉंपटिशन है क्या? अच्छा नहीं लग रहा? इडियोट्स हम्हें हेलो बुलिए जल्दीसी यह नमबर नोट करो जी हां बुलिए TS21 CD 7785 जी जी यह लिखिली हमाँ इड्रिस कब दोगे आपको अब ज़्रस कब तक चाहिए जितनी जल्दी हो सके मैडम आज थोड़ा बीजी हुँ जी ही मुका मिलेगा मैं आपको एड्रिस सेंड करता हूं ठीक हे फोन रखता हूं बाइ ओके बाइ हाई हाई बुजी हो है हाई नहीं नहीं आओ न कुर्सी खाली अब और बताओ तुम्हारा काम कैसा चल रहा है चल नहीं रहा रहें रहें वही छोरी चकारी मर्डर वैसे भी क्राइम में नया क्या होता है अरे हाँ याद आया तुमने वो material मंगवाया था है एक मिनट यहीं कहीं था अरे मैंने यहीं तो रखा था पता नहीं कहां चला क्या मैं तुम्हें बाद में देता हूं अच्छा बताओ तुम्हें मेरे articles में से कुछ मिला की नहीं I mean Of course मैंने तुम्हारे सारे के सारे articles पढ़े है जैसे आधी खोपड़ी, लटकती लाश और इनसे मुझे काफी मरत मिली है क्या बात है सोचा नहीं था किसी लड़की को इन articles में इंट्रेस्ट होगा अधित्या Actually मुझे तुमसे एक favor भी चाहिए था ठीक है मुझे फुर्सत मिलती है तो मैं database से details निकाल कर रखता हूं अगर मैं तुम्हें एक दो दिन में दूंगा तो चलेगा न चलेगा ठीक है Okay मिलते हैं ठीक है Bye बार चलेगी सि theoretŋ सब्तरा कि अडिं़ अप्र twब अ राच्णा राच्णा राच्ण सुर्णा भग्ष्णा राच्णा लो बग coment लो बो सिर्फित क्या ह काव वह बटोन कि आम्रे एक्याा द़्ड़otherapोन तुम्हारा फोन? तुम भूल गई थी अंधर. I'm really sorry, यार. कई भी रखने से बूल जाती हूँ. बादाम खाये करो. Sorry, तुम्हें तकलीफ हुई. अच्छा, फ्री हो तो कॉफी पीने चले? अहां, मैं चलता पर मुझे आर्टिकल पूरा करना हूँ. यार, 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 काम पहले है. Sorry. यार, इससे हो क्या क्या है? Sir, कॉफी. Thanks. ये रही तुम्हारी कॉफी. Thank you. तो, तुम वडोद्रा से हो, ना? नहीं, मैं मुंबई से हूँ. अभी जस्ट सिक्स मन्स पहले शिफ्ट हुई हूँ. अच्छा, बच्चा कॉन से स्कूल जाता है? What? Really? क्या मैं तुम्हें सच में शादी शुदा औरत जैसे दिखती हूँ? नहीं, तुम संसकारी लगी, इसलिए मैंने सोचा तुमने वक्त पर शादी कर ली होगी, तो… मैं समझ रही हूँ, तुम ये जानना चाहते हो कि मैं शादी शुदा हूँ या नहीं? अरे नहीं, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, मैं तु बस… अच्छा, तुम्हारे तीसरा बच्चा किस क्लास में पढ़ता है? मैं तुम्हें शकल से तीन बच्चों का बाप दिखता हूँ, क्या? और क्या? क्या है, कुछ भी? वैसे फैमिली शुरू करना तो चाहता हूँ, पर… वो गमला ही नहीं मिला जिसमें फूल खिला हूँ? पर जो नहीं खाता है, वो जिंदिगी भर बच्चताता है अहाँ, एक पसंद आया थी, पर वो किसी और के निकली क्या करें? तब से बस मैं और मेरी तनहाई अकेले में रहते हैं इंट्रस्टिंग तो बताओ, तुमारे एक्स बॉइफ्रेंड में क्या खराबी थी? मुझसे बद्बू आती थी क्या? मेरा कोई एक्स बॉइफ्रेंड नहीं अच्छा? एक है जिसे मैं पसंद करती हूँ लेकिन उसे आज तक मैंने बताया नहीं अच्छा तो डर किस बात का है? कर दो प्रपोस हादेत्या, एक लड़की होकर मैं उसे प्रपोस करूँ मैं इतनी भी स्चुपेट नहीं हूँ लो, सैलरी के टाइम पे आदमी हो जितनी सैलरी चाहिए लेकिन प्रपोस के टाइम पे लड़की बन गई कौन मैं? हाँ? अच्छा? क्या? अगर ऐसी बात है तो मैं उसे जरूर प्रपोस करूँगी मेरे एडिटर का मेसेज है, मुझे बहुत सारा काम है बाद में मिलने क्या? हाँ हाँ, कोई बाद नहीं, शूर रचना? हाँ? जरा सुनो मेरे एडिटर ने मुझे एक मूवी रिव्यू करने के लिए दो टिकेट्स दिया है तो अगर तुम्हारी कोई फ्रेंड आना चाहे तो मैं उसे ले जा सकता हूं तुम क्राइम दिपार्टमेंट में हो ना? तो तुम्हारा मूवी रिव्यू से क्या लेना देना? वो एक क्राइम मूवी है आचा तो अगर मैं ये कहूं कि मैं भी तुम्हारे साथ जाना चाहती हूं तो आइम शूर तुम्हें कोई आतराज नहीं होगा बिल्कुल नहीं ओके बाय ये लड़की तो बहुत फास्ट है उचसे भी दोकतम आ गया है तुम्हारा ड्रस वाके लग्की है हलो डिटेल्स लिखिये नाम सुंदर, गाड़ी वोटरसाइकल और उनका फ्लैट नमर है वान सेकेंड, बताओ टाइम क्या होए साड़ा गयार मेडम सुंदर का फ्लैट कहां पर है पहले सीधा जोने का पछी गाड़न आएगा फिर खाने वाले हाथ की तरफ मोड़ जाओ पर खाने वाले हाथ की तरफ मोड़ जाओ प्लैट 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 साड़ा प्लैट प्लैट तो यह प्लैट यह यह प्लैट गाँ मरभूंब जह प्लैट लिए ड़्य साथी मैं हादेत्या, नेक्स्ट टेलगू नहीं हिंदी मूवी देखेंगे, कम से कम सब्टाइटल नहीं नेखना पड़ेगा सब्टाइटल के चक्कर में पूरी मूवी उपर से चली गई अगर मेरे पस्तक्या होता तो मैं वहीं से हो जाती, इससे कहीं ज्यादा अच्छी हौरर फिल्म्स होती है लगता है तुम्हें हौरर फिल्म्स बहुत पसंद है अपकोर्स पसंद है, तुम्हें नहीं पसंद पता नहीं पता नहीं, इससे क्या मतलब? मतलब मुवीज में जो दिखाते हैं वो भूत, पिशाज, आत्माएं अब कौन जाने वो होती भी है की नहीं मेरे हिसाब से तो होती है जैसे दिन होता है तो रात होती है जैसे अच्छाई होती है तो बुराई भी होती है उसी तरह positive energy के साथ साथ negative energy भी होती है जिसे हम भूत, आत्मा या पिशाज के नाम से जानते हैं अब journalist ने कहा आये तो कोई ना कोई सच्चाई तो जरूर होगी इसमें इसका मतलब तुम्हें भी इन बातों में थोड़ा बहुत विश्वास है नहीं मतलब ना ही मैं कहता हूँ कि नहीं है और ना ही मैं believe करता हूँ आदित्य उधर देखो कहां देखो वाइट साडी में एक औरत उसके बाल खुले हुए हैं उसने हाथ में मुंबत्ती पकड़ी है वो सामने से आ रही है आदित्य तुम भी बाकी लड़कों की तरह चांस मारे हो ना क्या मतलब लड़की को पीछे बिठाया नहीं कि ब्रेक बाढ़ना शुरू ताकि लड़की और करीब आजा है अलो बिना ब्रेक के कोई भी बाइक रुकती नहीं है और वैसे भी ये बाइक मेरे भाई की है विरासत में मेरी है क्या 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 मुवी के लिए थांक्स I had a really boring time अच्छा मुझे एक बात पूछनी थी आज तुम्हारा बर्दे है क्या नहीं मेरा बर्दे नहीं है क्यों नहीं मतलब इतनी अच्छी ड्रेस पहनी है नहाद होकर सच धच के आयो ना इसली तुम्हें क्या लगते है कि मैं रोज नहाती नहीं हूँ हा एक्चली तुम आज बहुत अच्छी लग रही हो रचना मतलब तुम मुझे रोज ध्यान से देखते हो अब क्या करूँ मैराम प्रेशा ही ऐसा है क्राइम रिपोर्टर जो हूँ इसका मतलब तुम दूसरों को भी ताड़ते रहते हो हाँ नजरें सिर्फ उसी को देखती है जिसे देखर सुकुन मिले अच्छा फ्लोटिंग पे ब्रेक लेगाते हैं कल ओफिस में लिलते हैं बाइ बाइ अलो ओ मैडम और यहां पर आए यहां पर आए यहां पर यहां पर एविंग में बीटू फ्लाट काहां पर है वो मेरा फ्लाट है ज़रा दो मिनिट रुकिये सर्र, हम जिस लड़की की तलाश करें थे वो यही लड़की है पर पर रशना तुमारे यह नाम है? मैं ही रशना हूं बात क्या है सर? एक घंटे पहले तुमारे फोन पर फोन किया था उठाया क्यों नहीं? अच्छा वो आपका कॉल था आप यह सब मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? मैंने पूछा कौन है वो? मेरा फ्रेंड है फ्रेंड है या बॉइफ्रेंड है? चुप चाब गाड़ी में बैटो तमाशा करने की ज़रुवत नहीं है वरना लोग अपने फोन पर वीडियो बनाकर इंटरनेट पर डाल देंगे वो चलेगा तुम्हें बाकी बातें पुलिस टेशन में बैट के करेंगे बैटो चलिए चलिए गाड़ी में बिठाए ने चल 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 अंदर बैट चल सर शाणी ने बाट चल बैट जुम्हें सर सर आपको कोई गलत फैमी होई है सर सर प्लीज मझे जामें दीजिए हाँ सर से कव लड़की मिल गई है हम लोग टेशन आ रहे है इसका फोन क्यों नहीं लिया फोन शीनो इससे सर सर प्लीज आप ऐसे क्यों करें सर जिपल नी दीजिए यह वर्मा वाइन्स में कुछ राड़ा हुआ है एक यूनिट भेज़ो वहाँ पर क्या है कि कल रात को ही हमारे बीच में जगड़ा हुआ था सर जगड़ा कैसा जगड़ा रोज लड़ते थे क्या क्या तुम्हारा पती दारूपी कर तुमको मारता पीटा और गाली देता था अरे नहीं ऐसा कुछ नहीं था सर तो फिर? पुदको समभा लिए हम आपके साथ हैं कमना एक लस पानी लेकरा हूँ ये लो पानी पानी पीचे आपको बड़ी सापने अंदर बुलाया है चल जल्दी चल खर अंदर ही है ना अंदर ही है सर अवो फाइल्स लेकरा आप आराम से भीजिए सर ये रचना है एंट्री गेट पर इसी के साइन थे आखिर ये सब क्या चल रहा है सर मुझे यहां किसली लाया गया है सर सुन्दर से मिलने आज छोकरे आई थी देखी मेरी बात का बुरा मतमाली क्या आपके हस्बन का कोई अफेर था अगर था तो बताईए आप ऐसा क्यों पूछ रहे हैं सर इस लड़की को पहले कभी देखा है जानती है इसे जान से देख के बताईए नहीं सर दोपहर को आपके गहर पर गई थी और हम नहीं जानते क्यों कौन हो तुम और क्यों गई थी मेरे घर पर ये कौन है सर आखर ये सुब क्या चल रहा है देखिए मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा है आपका मतलब है कि उनका इस लड़की के साथ अफ्वेर है। देखे, रोईए मत, अब भेर जा सकती है। सुभे तक हमें पूरी जानकारी मिल जाएगे। कमला, कैसे को भेज़ के इने घर तक छुड़वा दो। ठीक है सर। प्रबाकर, इसे अंदर बठाओ। आएए। आओ चलो। खुद को सबालिये। अंदर आओ। मैंने उदर नहीं, यहां बैटो। प्रबाकर? सर। कौन है यह? वो सुंदर केस की सस्पेक्ट है, सर। ओ। सर। क्या कर रहे हो तुम? केस की फाइल तेयार करता था। अभी छोड़े इसको, मेरे साथा। लेकिन सर। सर। आप लोगों को जरूर कोई गलत पैमी हुई है। मैं जो पूछू उसका सही सही जवाब दो। सुंदर क्या क्यों हो गय थी? कौन सुंदर सर। प्रभाकर, रिजिस्टर दो। ये नाम और फोन नमबर तुमारा ही है न? जी हाँ सर। दोपहर साड़े ग्यारा बजे तुम वहां क्यों गई थी? सर, सर मैं वहां जरूर गई थी लेकिन मैं उसे जानती नहीं हूं सर। आप यसे मुझ से क्यों पूछ रहे हैं? इतना बड़ा गुनाह करने के बाद हमसे ही सवाल पूछ रही हो। जादा भूली मत बरो, जर फोटो देना देखो, आज शाम को जब हम उसके फ्लैट पर पहुंचे तो वह इस हालत पर था अब बताओ, क्यों मारा तुमने इसे? सर, मैंने उसे नहीं मारा मैं उसके घर गई थी, मैंने डोरबल बजाए जवाब ना मिलने पर मैं वहाँ से वापस आगी, that's it अगर तुमने उसे नहीं मारा तो फिर किस ने मारा? सर, मुझे नहीं पता किस ने मारा यही तो हम भी जाना चाहते हैं, किस ने मारा उसे? सर, सर, मेर मेरी बात का यकिन कीजिए मेरा इस केस से कोई लेना दे, मैं नहीं है, सर तुम वहाँ गई क्यों? असल में, सर, मैं एक रिपोर्टर हूँ और टाइमस अफ इंडिया के लिए इंटरर्जिप कर रही हूँ अपने जॉब के लिए मैं एक स्टॉरी लिख रही हूँ उसी स्टॉरी के सिलसले में मैं सुन्दर से मिलने गई थी कैसी स्टॉरी? और सुन्दर के साथ उसका क्या संबद? अब क्या बताओ, सर? बताओ! सर, आरके पुरम फ्लाइवर पर मैं एक आर्टिकल लिख रही हूँ उस फ्लाइवर पर डिवाइडर ब्लॉक्स रखे हुए, सर ट्राफिक जैम से बचने के लिए लोग उन डिवाइडर ब्लॉक्स को खिसका कर वहां से यू टर्न ले ले लेते हैं और चब उस चले जाते हैं तो वो ब्लॉक्स वैसे की बढ़े रह जाते हैं जो कि opposite direction से आने वाले लोगों के लिए बहुत ही खतरनाग है। इन सब से सुन्दर की मौत का क्या लेना देना। इन divider blocks को हटा कर U-turn लेने वाले लोगों को खोज कर मैं बस उनका interview लेना चाहती थी, that's it sir। सुन्दर ने divider blocks खिसकाए थे, इसने तुम उसका interview लेने गई थी, यहीं ना। Yes sir। सुन्दर नहीं वो divider blocks खिसकाए थे, यह तुम्हें कैसे पता। उस फ्लाइवर पर एक बॉना भिकारी भीक मांगता है, जो लोग वो divider blocks खिसकाकर U-turn लेते हैं, वो उनकी गाड़ियों का नंबर नोड करता है और मुझे दे देता है, सुन्दर का नंबर भी उसी ने दिया था। ऐसी कहानी सिनाव जिस पर हमें यकीन हो सके। आम छोटे पच्चे नहीं है जो तुम्हारी बचकानी कहानियों से पहल जाएंगे। यह बचकानी नहीं है सर। बचकानी नहीं तो और क्या है। जलो मान लेते हैं कि सुन्दर ने डिवाइडर भ्लॉक्स खिसकाये थे, तो इसले तुम उसे मारत होगी। मजदाक है क्या। सर मैं तो असके घर उसका इंटर्व्यू लेने गई थी। बताया ना आपको। डिवाइडर भ्लॉक्स खिसकाना कोई ओलॉम्पेक गेम है जो इंटर्व्यू लेना था। सर, बीच सडक पर गाड़ी रोग कर अप्ती सहुलियत के लिए रोड भ्लॉक्स अटाकर किसी को मरने के लिए छोड़ देना ये सही है। ऐसे लोगों की क्या सोच होती होगी, सर। सिविक सेंस, ट्राफिक रूल्स, क्या ये सिब इंपॉर्टन नहीं है, सर। ऐसे लोगों की सोच को समझने के लिए मैं बस उनका इंटर्व्यू लेना चाहती थी। अलो। सर, उसे केस की पूछताश चल रही है। मैं जानता हूँ आप पर पॉलिटिकल प्रेशर है, बद कारवाई के लिए हमें थोड़ो और समझ चाहिए। हाँ, ठीक है, लेलो पर इस मुसिमन से पीछा चुडाओ। हम कुछ करते हैं। सर। नायक, मेरे साथ हाँ। यस सर। सर प्लीज। काश्षी, काड़ी बाहर निकालो। काड़ी निकालो। कुमार, मेरे बैग लेक हो। लाए, सर। नायक, जी सर। काफी देर हो गई है। और बारिश में रुक नहीं रही है। इसलिए उस लड़की को फोरण रिमांड होम भेज दो। कोस्मॉटम रिपोर्ट आजए तो फिर पूछताज करेंगे। रिमांड होम क्यों सर। उसको घर भेज देते हैं। अगर कोई और केस होता तो भेज देते हैं। लेकिन मरने वाला सुन्दर एक पॉलेटिशन का सीय था। और वो ही उसके सारे अकाउंट्स भी देख रहा था। इसलिए हर कोई हमार ओपर डंडा कर रहा है। प्रभाकर एक काम करो तो जरा उस बिल्डिंग के सीजी टीवी फुटेज क्लोजली चेक कर लो और सुन्दर के कॉल डीटा भी निकाल लो और हां मुझे सब मॉनिंग में रेड़ी चाहिए है। यह मेरे घरबालों ने मुझे अलग परिशान कर रहा है। बार-बार फोन क्यों कर रहे हो। एक बार कहाना कि मैं आ रहा हूँ। यहां खाली नहीं बठा हूँ है। मुझे भी साथ में लेलो सर। आ रहा हूँ। आ रहा हूँ। आ रहा हूँ। उस लड़की के वैन पर तुम्हारी क्या राय है। मुझे लग रहा है कि वो सच के रिए सर। जब वो सुन्दर के घर पहुंची उसी वक्त उसकी मौत हुई। यह भी तो हो सकता है कि यह इतिफाक हो। पर जो भी हो, यह केस CID में बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। यस मिनिस्टर ने मुझे टायक्ट ओर्डर्स दिये हैं। ठीक, उसे रिमान हों में शिफ्ट करो, सुबह बिलते हैं। सुनो कमला। जी सर। रिमान हों में फोन करो और कहो कि पेपर तयार करें। यह रात को वह रहेंगे। सर। मुझे रिमान हों क्यों भेज रहे हैं। सर। प्लीज मुझे जाने दिशे। कमला, आप जाईए। सर। इस वक्त तो बहुत देर हो गई है सर। और बहुत तेज बारिज भी हो रही है। अहां मैं जानता हूँ पर कुछ नहीं कर सकता। जैसा कहें कीजी। ठीक है सर। सर। आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं। सर मेरी बात का यकीन कीजी। बैठी। अभी भी इन्वेस्टिकेशन बाकी और रूल्स के हिसाब से हम आपको रात में यहां रोक नहीं सकते। अगर मुझे उसे मार नहीं होता सर। तो मैं अपना ओरिजिनल फोन नंबर, ओरिजिनल एड्रेस उस रेजिस्टर में क्यों लग क्या आती सर। अगर मुझे मार नहीं होता तो मैं उन दसों का खून करती सर। सुन्दर को ही क्यों मारती। कम से कम आप तो समझे सर। मैं सच कह रही हूं मैंने सुन्दर को नहीं मारा है। वेट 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 थोड़ा कन्फ्यूजन है। उस फ्लाइवर पर एक भिकारी भी था। वो कौन है। और वो तुम्हें नंबर क्यों देता है। मैं जब भी वहाँ से जाती हूं वो वही पर होता है। वहाँ से यूटन लेने वालों के गाड़ी नंबर नोट करने के मैं उसे हर बार सौरे पर देती हूं सर। बस इतनी सी बात है। तो इसका मतलब ये सारे नंबर तुम्हें उसे ने दिये। जी सर। तुमने सब का इंटर्व्यू लिया। नहीं सर। सबसे पहले मैं सुन्दर के पास ही गई थी। सुन्दर से पहले किसी राजेश नाम के आदमी का अड्रस लास्ट मंट की रेट पर लिखा हुआ है। आइ मिन वाई सुन्दर राजेश का इंटर्व्यू क्यों ने लिया। ये वाला। बताईए। असल में लास्ट मंट में मेरी मॉम मेरे पास रहने आई थी। उसी भाग दोड़के चकर में मैंने उसका इंटर्व्यू नहीं लिया। बस इसलिए उस फ्लाइवर पर जो भिकारी है क्या उसे मिलवा सकती है। हाँ बिलकुल सर, बिलकुल। वो वही फ्लाइवर के किनारे भीक मांगता है सर। ओके, आप यही रुकिए। सर, आपने बलाया मुझे। हाँ, यह गाडियों की कुछ डिटेल्स है। पता करो कि इनके खिलाफ कोई पुलिस कंप्लेइन है क्या। ओके सर, डूइट फास्ट। मैं देखता हूँ सर, थैक्स। अ, शक्ति, मुझे सुंदर की पोस्ट मॉटम की डीटेल्स चाहिए, जल्दी से जल्दी मंगवा लगा लगा, जल्दी से जल्दी मंगवा लगा लगा लगा, प्रभाकर, प्रभाकर, एक काम करो, रचना के साथ फॉरन आर के पूरम फ्लावर जाओ, वो वहाँ तुम्हें किसी से मिलवाएगी, उसे फॉरन यहां लेकर आँ, सर, बारिश बहुत तेज हो रही है, सर ने जैसा बोला था, ऐसे रिमांड हूम ले जाते न उसे, प्रभाकर, जानते उने रिमांड हूमे क्या होता है, बेचारी परिशान है, लेट्स हेल्प आप, टाइम नहीं है, जल AP05EA2162, देखकर जल्दी बताओ, कहीं इसके उपर कोई केस तो रेजिस्टर नहीं है, मुझे पता है कि आपको ओफिशल रिपोर्ट लिखने में टाइम लगेगा, पर कितना डॉक्टर? डॉक्टर क्या आज रिपोर्ट मिल पाई की? तैंक्यू सर, हाँ, कहा है वो? वो, वहाँ है सर, काशी, जाओ देखो ज़रा, यहां तो कोई नहीं है सर, यहां तो कोई नहीं है, तुमने कहा था यही मिलेगा, वो रोज मुशे यही मिलता था सर, यह किस्त का फोन है, हलो, सर, हम लोग यहां पहुँच गए, यहां पर कोई भी नहीं है, यह लड़की छुट बोल रही है, आस-पास अच्छी तरह चेक करो, वो वह वहीं कहीं होगा, ओके सर, अभी तक काम पूरा नहीं हुआ, जल्दी बेजो, सर, वो रहा है, आओ, आओ, वो आजा के बैठो, आओ, कमला, क्या हुआ? सर, वो मिला वाँ? मिल गया सर, यह देखे, यही वो आदमी है, जिसने इसकी हेल्प किये थी, रशना, इसे ने तुमें नमबर दिये थे? जी सर, प्रभाकर, इसको इंटरोगेशन रूम में ले जाओ, रशना, तुम इसकी सा जाओ, बताईए क्या पता चला? सर, मेरी ड्यूटी डॉक्टर से बात भी, उसने बताया कि सुन्दर की बॉड़ी पर खरोच के निशान नहीं है, और नहीं किसी चोट के. और उसकी मौत कितने बज़े होए थी? उनके हिसाब से सुन्दर की मौत का टाइम आधी रात के दो बज़े का है, पर वो भी कंफर्म नहीं है. टू एम, ओके शक्ती, युमेगो, थैंक्यू. ओके सर. शक्ती, एक कॉफी पे लाताओ. लाताओ सर. सर, हमने बिल्डिंग के CCTV कैमरा के फुटेज को अच्छे से चेक किया, और सुन्दर की भीवी के घर से निकलने के बाद सिर्फ यही लड़की उससे मिलने गई थी. इसका मतलब सुन्दर की मौत और रचना के वहाँ पहुँचने के बीच तक्रीबन दस घंटे का फर्क है. हाँ, करेक्ट सर. क्या लगता है कोई connections? सर, मैं भी वही सोच रहा था. सुन्दर और रचना के बीच कोई connection होने का, ना तो हमें कोई सबूत मिला है, और ना ही इन दोनों के बीच के हिस्ट्री का कोई नामू निशान मिला है. मुझे लगता है कि वो लड़की सच बोल रही है, वो बेकसूर है. कैसी फाल तू कहानी है, सर. एक आदमी वहाँ से यूटन लेता है, और एक पागल आदमी उसके गाड़ी का नमबर नोट करता है, और ये लड़की उस आदमी से जाके नमबर लेती है, ये येंस्ट्रेज आजकल हमें बेवकूफ समझने अलगे हैं. सर, हाँ, आज़ो. जिन गाड़ी के नमबर आपने मुझे दिये थे, मैंने उनके डीटेल्स निकाल लिये है, सर. प्रभाकर, ये चरकरो. इसी ने तुम्हें दस गाड़ियों के नमबर दिये थे? सर, हाँ, सर. तुमने ये नमबर किसी और को दिये? मैं, नहीं, सर. तो इन सारे नमबरों का अड्रस तुम्हें देने वाला है कौन? सर, मेरा एक फ्रेंड है जो आरटियों में काम करता है. मैं उसे गाड़ी के नमबर देती हूँ और वो मुझे अड्रस निकाल के देता है. बस इतना ही, सर. आप क्या होगे, सर? तुम्हारी डायरी में जिन दस लोगों के नमबर लिखें, वो लोग मर चुके हैं. सब के सब! उन सब ने आत्माहत्या की है, ये रिपोर्ट कहती है. रचना, तुम कुछ छुपा रही हो. अगर जूट बोलोगी, तो मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता. मैं सच कह रही हूँ, सर. मुझे इस बारे में कोई जानकारी नहीं है, सर. इन अड्रेसेस और नंबर्स के अलावा, मैं इनके बारे में कुछ नहीं जानती. प्लीज बेरीफ मी, सर. तुमने अड्रेस पर डेट क्यों लिखी? ये डेट्स, उस दिन के हैं, जब उन्होंने ब्लॉक्स कि सका है, और यूटर्न लिया. ये बढ़ी डेट्स है, सर. तुम्हारी डायरी की डेट्स, पुलिस रिबोर्ट्स की डेट्स, उनके सीउसाइट करनी की डेट्स, सब के सब एक ही हैं. How do you explain this? तुम डायरी में जो भी डेट्स लिखती हो, उस दिन उनकी बौत हो जाती है, इसका बत्ब क्या है? वो कुछ नहीं बोल रहा है सर, शायद गुंगा है, मुझे नहीं लगता हमें उससे कोई भी information मिलेगी, अब क्या करें सर उसके लावा और कोई सुरग नहीं है, सर उसकी pocket से ये note pad मिला है, जिस पर कुछ गाड़ियों के number लिखे है ये number किसका है, मैं नहीं जानते, रचना ठीक से देखो और हमें बताओ, हो सकता है ये number उसका हो, जिस ने आज ब्लॉक्स किसका है हो, और मुझे देने के लिए उस फिकारी ने ये number note क्या होगा, क्या अगले दिन जब मैं office जाओंगी तो वो मुझे दे देगा, इसके लावा म मुझे कुछ नहीं पता, अगर वो information तुम्हे कल देता, तो टाइरी में date लिखती, हाँ, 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 सर, कौन सी date लिखती, हाँ, अज के date लिखती, हाँ, अज के date लिखती, नमेश, पन देना, इस गाड़ी का address निकालो, जितनी जल्दी हो सके मुझे बताओ, और मेकिट फ चक्ति, जड़ा सेल खोलना, येस सर, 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 फिर से कोशिच करते हैं, इसका मुझ खुलवाना बहुत जरूरी है, पताएगा, नमर किसका, बताओ, चलो, शक्ति, जाओ से अनिल कर, चंबडी उधर दे इसकी, बताओ, येस सर, ट्राफिक कंट्रोल रूम जा कि फ्लाइवर पर इस गाड़े ने यू टॉन लिया था कि ने, जितने ही जल्दी हो, पके बताओ, जिस आदमी का पता आपने मांगा था, वो पीछी की विल्डिंग में ही रहता है, कड़ी में करो, ओके सर, प्रभागर चला गया, हाँ सर, बोड़ो कपके चाहिए गए, कुछ हो जर्ड हो तो मुझे फोन करना, जद जद बोगा दे टो, जद सर, नॉन गोट उ, जद सर, बोगा, जो, जद सर दे आपने, सर, वो रही तेंक यू, मलिक, ये सर, बोलिये, नाएक सर ने तुमसे मिलने को का था, उन्होंने मुझे कॉल तो किया था, कैसी जानकारी चाहिए अपना? मलेक, वो जो वार के पुरम फ्लाय ओवर है ना वहां से इस गाड़ी ने यूटन मा रहा था, इसके बारे में पता करो ना? शोर सर, मैं चेक करके बताता हूं, आप बैठिये थैंक्स रचना रचना आये सार फ्लाट नम्बर? 1504 सार ये ये वो फ्लाट सार क्या कर रहे है? बैल इस तरह बजाते हैं क्या? नेम प्लेट तो देखो सॉरी सर, देखा नहीं काय काम है तुमसे? क्या आपका इनाम शरत कुमार है? कौन है? कौन गंड़ी बजा रहा है? बच्चा सोर आथार उससे जगा दिया अकल घुटने में क्या? अब कौन चुपकर आगा उस बच्चे को? नेचे तुम्हारी गाड़ी है TS-21 BC-2120 मैं तुम्हें क्यों बताओ? बात क्या है? वो गाड़ी तुम्हारी है या नहीं? हाँ मेरी है तो क्या हुआ? इस लड़की को कभी देखा? आप जाओ अंदर जाके सोजाओ जाओ ना घर में और कॉन कॉन है? इससे तरोग क्या मतलब? कंप्लेंट है क्या? वारंट है क्या? हलो? मैं लॉयर हूँ कोई एरा गेरा नहीं कानून अच्छी तरह से जानता हूँ पेपर है तरे पास? हलो? सुनाई नहीं देता क्या? अंदर का घुजे जा रहा है? हलो? सर्च्वारंट है क्या? कोट में फसेगा तू? समझा इसको इसको बोल की बाहर आए सुनाई नहीं देता क्या? तू जानता नहीं मैं कौन हूँ हलो? अरे बाहा निकल मा मेरी मीवी है I'm sorry हलो? मा क्या देख रहा है? बाह निकल वाल से कुछ भी नहीं मिला न? पुलिस स्टेशन आकर कंप्लेन कर देना पर फिलाल अपना दर्वाजा बंद रखना कम रचना हाँ हाँ आता हूँ सुमह होते ही आ जाओंगा दरता नहीं हूँ तुझसे अब तुझे कोट में मालूम पड़ेगा मुझसे पंगा लेना तुझे बहुत भारी पड़ेगा अच्छ सुनो रमेश एक काम करो तुम सुबा तक यह ही रुको सर यहाँ पे रुकना है क्यों? कोई प्रॉबलम है? नहीं सार कुछ गड़बड़ो तो फॉन करना ओके सार चलो रचना उसे चुपकरा सुनानी क्या एक वह रिये क्या अगे बेट जाओ पुलिस की नौकरी क्या कर ली? इन सब के गुलाम बन गए छे हलो? उस नमबर की गाड़ी ने वहां से योटन लिया था सर फ्लायोर के कैमराज में साफ नजर आ रहा है क्या वो वकील है? पता नहीं सर उसके काले कोट को देखकर लगता तो है हाँ उस डारी के सारे नंबर्स को भी चेक करना हम लोग चेक कर रहे हैं सर थोड़ा टाइम लगेगा ठीक है WhatsApp में बिलकुल सर मलेक चलो ये बाकी नंबर्स भी चेक करते हैं रचना इसी लोयर ने यूटन लिया था CCTV फुटेज में रेकॉर्ड हुआ है इसलिए उस बॉने ने इसकी गाड़ी का नंबर नोट यादा अचीब बात है यूटन का सुंदर की टैथ और बाकी सारे मौतों से कोई न कोई कनेक्शन तो है रचना कोई ऐसी बात जो तुम भूल रही हो याद करने की कोशिश करो उसे हमें काफी मदद मेलेगा सर मैंने आपको सब बता दिया है बाहर मतिकला शरण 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 सर सर हाँ उन सब के डीटेल मिले तुम्हें ये सर मिल गए और वो डायरी में जो नंबर लिखे थे उनके आपको जो भी जंकारी चाहिए थी इसमें आपको मिल जाएंगी ओके तैंक यू तैंक यू सर हाँ ऐसा नहीं है सर मेरी बात तो सुनिये सर मैं तो मिनिस्टर साब के केस में ही बिजी था तब तक ये हो गया हाँ सर हालात बहुत उल्जे हुएं सर गुद मॉर्निंग सर हाँ सर मैं जानता हूं कि जो लॉयर हमारी पुलिस जीप पर गिर कर मरा था उसके यूनियन के लोग आपके पास पहुंचे हैं सर किसी भी तरह उन वकीलों के साथ प्रेस कॉन्फरेंस को टाल दीजे प्लीज मेरे लिए ओ ओकी सर मैंने तुमसे क्या कहा और तुमने क्या कर दिया मैं इंवेस्टिकेशन कर रहा हूं सर उस लड़की को रिमांड हुम भेजने के लिए कहा था हाँ सर पर इस केस से उसका तुम्हारी वज़े से मुझे कमिशनल और प्रेस के सामने शर्मिंदा होना पड़ा सर सुन्दर की गाड़ियों के अलावा उसके पास दस और गाड़ियों का नमर था मैंने जो ओर्डर्स दिये थे उसका इससे क्या कनेक्शन है सर ये देखिए सर उन सभी लोगों ने जिन्होंने यूटन लिया था वो सब के सब मारे गए सर ये कैसे हो सकता है नाएक सच कह रहा हूं सर हर केस आत्म हत्या मान के बंद कर दिया गया तो फिर सर आई थिंक हमें इस केस की तह तक जाना होगा तुम्हारे इसाब से ये काम इसी लड़की का है सवाल ही निया सर सारी रात वो लड़की हमारे साथ थी उसका इस केस से कोई कनेक्शन निया सर वो बेकसूर है सर ये देखो सुन्दर की पोस्ट मॉटम रिपोर्ट क्लियर सुिसाइड सर कुछ तो कड़बड़े सर इस केस को आगे बढ़ाने के लिए परमिशन दीजे सर बेलकोल नहीं तुम अब कुछ मत करो सुन्दर का केस क्लोज करो बस और फिर दूसरे केसिस हमारे एरिया में तो हुए नहीं है बोल जाओ उसे अच्छा वो लड़की कहा है इंटेरोगेशन रूम में है सर आओ लड़की कहा हुए लड़की कहा हुए लड़की कहा है हमने तुम्हारे आटियो के फ्रेंड से पूछ दाज की थी डॉन्ट पर ले उसे कुछ नहीं होगा पोस्ट मॉटन रिपोर्ट आ गई है तुमने सही कहा था सुन्दर की मौत में तुमारा किसी भी तरह का इन्वाल्मेंट है ऐसा कोई सुबूत हमें अभी तक नहीं मिला है तुम जा सकती हो यो फ्री टु गो नाव इन गाडियों के नंबर और पते किसी को भी मत बताना वरना तुम भास जाओगे तुम्हारी संदगी बरबाद हो जाएगे तुम्हारे ही भले के रिए कह रहा हूँ इन चीजों को यहीं छोड़ दो डियू अन्डरस्टान नायक सर जाओ इसे घर छोड़ा हलो नमस्कार सर यस सर हाँ सर पोस्टमोटम रिपोर्ट मिल गई है सर सुसाइग की वज़े से केस सर क्लोज कर रहे हैं हाँ अपने इन्वेस्टर फ्रेंड को बता दीजिए सर उसका अकाउंट बचा हुआ है ओके ओके सर थांक्यू रचन रचन रचना तुम्हारा घर आ गया तुम बहुत ठक गई होगी जाओ आराम करो आपको मुझ पर यकीन है ना मैं यकीन दिलाता हूँ कि तुम्हें इस केस में कुछ नहीं होगा थैंक यू प्रूप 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 कि अपको मुझ रचता है करैंट कर दो करता सुछ कर दो कर दो कर दो झाल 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 प्रभाकर, तुम ट्राफिक कंट्रोल रूम गया थे, वो सीसी टीवी की फुटेज तुम्हें मिल गई? आचा, वो कुमार से भीजवा दो सर, आपको हम तिनों का गुड मॉलिंग सर, वो संता, ये बनता और मैं जनता आपने वो पोस्ट मॉटम्स रिपोर्ट देखी? वो रिपोर्ट तो हम नहीं तयार की है सर जी मेरा ये कहना है कि सारी रिपोर्ट सियूसाइट की ही है सर, हम बस आपको प्राण जाने का कारण बता सकते हैं परंतु ये हत्या है ये आत्मा हत्या ये सिर्फ आप ही बता सकते हैं, सर मैं इन केसिस में कोई कॉमन बाट ढून रहा हूँ जैसे कि मौत का वक्त या कोई हत्यार कोई ऐसा घाओ जो एक जैसा हो कुछ भी जो अलग हो या अजीब हो जी जितने केस मैंने हैंडल किया है न मुझे तो कुछ भी अजीब नहीं लगा और आपका? सर, पोस्ट माटम तो ये लोग करते हैं, मैं तो से बॉड़ी उठाता हूँ आप ऐसे जानना कैसा आते हैं, सर हाँ, कुमार, आओ सर, प्रभाकर सर ने आपके लिए पेपर्स भिजवाई हैं हम, थांक यू सर, हमें देर हो रही है हाँ, आप जाहिए, अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं फोन करूँग, आने के लिए शोक्रिया ओके, थैंक यू थैंक यू, सर हेई, हाई, रचना यहां बैठती है न? हाँ, यहीं बैठती है, पर अब तक वो आई नहीं है ओ, ओके, थैंक्स ओके हेई, रचना, मैं तुम्हें ढून रहा था फोन नहीं उठाया और आज लेट भी आई हो तुम ठीक हो न, रचना ने, ठीक हूँ, बस थोड़ी थकान है कॉफी? अ, असल में एडिटर से हाँ, समझ गया, तुम्हें काम होगा, मैं बहुत में मिलता हूँ बाई ओके, बाई अपना ध्यान रखना एक्सक्योज मी सर, आप बिजी हैं? जी नहीं, बताईए सर, इस केस को हेंडल करते वक्त, मुझे उसमें कुछ अजीब लगा था अ, बैठी सर, मैं फिर से रिपोर्ट देख लूँ यह वाली नहीं सर, ओ वाली कौनसा यह? सर, यह देखिए, यूफोर अम्रेला इस केस में यह निशान ही, सबसे अजीब चीज देखी गई है, सर नॉर्मली कोई भी मरते वक्त, अम्रेला कट नहीं बनाता है, सर एकदम सिधा कट करता है, पर यह सिधा नहीं है, सर यह एक ओमनी है क्या? नहीं, सर फिर? सुसाइड करने वाले कनफ्यूज होते हैं, सर वो डिसाइड ही नहीं कर पाते कि सीधा कट मारें कि टेडा कट मारें अम्रेला कट का सवाल ही पैदा नहीं होता है, यह एबनार्मल है, सर इस केस में बलेड गुमा कर कैसे समझाओं? यू जैसा? हाँ, यही तो इतनी देर से मैं आपको समझा रहा था, सर अच्छा, सर, लगता है आप समझ गे, अब मैं चलता हूं, सर ओके, सर, थैंक्यू थैंक्यू, सर यह महसे के इतिफाक है हमने अल्रड़ी प्रेस्में स्टेट्मेंट दे दिया है मुझे अब और कुछ नहीं कहना है प्लीज, थैंक्यू सर, दर असल यह है लायक, अब इस केस का पीछा छोड़ दो तुम खामका टांगड़ा रहे हो तुमारी वजह से एक लॉयर का पुलिस जीप पर गिरकर मरना इस समय नैशनल लेवल की ब्रेकिंग न्यूस बन गया है सर, मैं तो उसे बचाने गया था लायक, किसी से यह मत कह देना उसकी बीवी ने स्टेट्मेंट दिया है कि लॉयर के उपर बहुत सारा लोन था उसका घर, उसकी प्रॉपर्टी, सब कुछ जब्थ हो जाएगा इसलिए डर कर उससे बचने के लिए बिल्डिंग से कूद कर उसने सुिसाइड कर लिया है सर, अब यही बताना सर, नहीं, ये, ये कोई सवाल नहीं यस सर, ये क्या सर, आपसे बताया था न सुन्दर की मौत और यू-टर्ण केस में एक कॉमन बात है मैं वही आपको दिखाना अपनी हरकत से बाज नहीं आओगे तुम मैंने कहा ना, सुन्दर केस क्लोज हो गया है यू-टर्ण केस कोई है ही नहीं जाओ, बहुत सारे पेंडिंग केसिस सॉल्ब नहीं हुए है उन्हें क्लियर करो यस सर, नायक रचना का फोन नंबर है ना तुमारे पास है ना सर, अगर आपको बात करनी हो तो मैं उसे फॉरण डिलीट कर दो, जाओ आखिर इस यू-शेप का रास क्या है लोग मार क्यों रहे हैं? कुछ समझ नहीं आ रहा है इन सब की मौत हो चुकी अखिर कौन मार रहा है इन्हें? उझे पता लगा नहीं होगा यहीं है कर दूएं है मुझे माफ कर दीजये मैं नहीं जानती थी कि ऐसा होगा ये रख लीजे ले लो न हलो, हलो मेरी आवाज आ रही है हाँ आ रही है, कोई प्रोब्लम तो नहीं है नहीं नहीं ऐसे ही कोई बात नहीं है, बस काम का प्रेशर ज्याद है देखो रचना, मुझसे कुछ भी छुपाना मत क्या? कल रात अगर मैंने कुछ गलत कह दिया हो, तो प्लीज मुझे मुझे माफ कर देना नहीं नहीं आदित, तुम बिकार में इतना सोच रही है, ऐसा कुछ नहीं है तो फेर, अज रात को डिनर पर चलें क्या है आदित, मैं तुम्हें बाद में कॉल करती हूँ हलो, हलो, रचना, हलो सारत इन घर में बैट के पबजी खेलता रहता है, निकमा गएका फरतर भी पिलिस्टिशन है इसे जमीन पर पटक के मारो जी सर, सर, प्लीज, फ्लावर पर दो और लोगों ने यूटन ले लिया, सर, हमें उन्हें बचाने होगा प्रभाकर से कोई उनसे बात करें अब क्या हुआ, सर, आक्शली मैं आर्के पुर्म फ्लावर की तरफ से जा रही थी सर, और तभी मैंने, अधित बद तुम्हें बाद में कॉल करती हूँ आप यहां से यूटन नहीं ले सकते, प्लीज गो स्ट्रेट, प्लीज, सिखामाद, आप इधर से यूटन लेंगा, तिरको क्या है यह बिल्कुल गलत है यह ट्राफिक वाली बाई, चल अपना काम करना अरे मुनना यह ट्राफिक वाली नहीं है इंजियो वाले, एक्स्ट्रा चोचले, ड्राइविंग की टाइम पर फोन पर बात नहीं करने का, सीट बेल्ट लगाने का अरे मुनना, ज्यादा दमदाटी मत कर, डर जाएंगी अच्छा सुन, मैं यूटन नहीं लेंगा, सीद आ जाएंगा तो आती गया हलो मैंने उन दोनों की जान बचा लीजे, प्लीज, मैंने उन दोनों की बाइक्स की फोटो ली हुए साथ अगर तुम्हारा इस केस से क्या तालुक है सर, यह आप क्या कह रहे हैं सर, उस प्लावर पर से यूटन लेने वाले हर आदमी को एक प्लान के तहत मार दिया जाता है सर हमें यह मत बताओ, तुम जासूस हो या CID, मैं तुम्हें पहले भी कह चुका हूँ कि अगर इस केस से किसी भी तरख का तालुक रहोगी तो जरूर भस होगी मैंने कुछ नहीं किया है सर, मैं तो सर्फ आपकी हेल्प कर रही थी सर सर, उन लड़कों की जान बचा लिजे, प्लीज सर, सर, कुछ कीज़े सर, लेकिन उनकी जान बचा लिजे हमें हमारा काम सिखाने की जरूरत नहीं है, हम जाते हमारा काम क्या है, get out नायक, सर, जाओ और अपनी दोस्त को समझाओ सर, लचना, लचना देखो, प्लीज नाराज मत हो, इसमें तुम्हारी ही भलाई है, आप लोग इतने लापरवा कैसे हो सकते हैं, सर, उन दोनों की जिन्दी की खत्रे में है, उन्हें कुछ नहीं होगा रशना, भिलीव मी, सर, कल आपके ही सामने उस वकील की मौत हो गई, सर, या भूल कैसे सक आपने खुद रेखा था, देखो, मुझे अपने सीनियर की ओडर्स फॉलो करने पड़ते हैं, समझने की कोशिश करो, ओ कैसा, तो आप अपने सीनियर की ओडर्स फॉलो करें, लेकिन अगर कल उन्हें कुछ हो गया, तो मैं चुप नहीं बैठ होगे, चलाओ, आप शरम नहीं आती, रैसले के अपनी जिंदगी खराब करने के बजाए, खोड़ को फासी को नहीं लगा लेते, आप साणो यहापे, अबे राजू, क्या हो गया रहे तिरको, अबे उटना, फिर से चड़ा लिए क्या, उटना, कहाँ फस गया यार, शेट, सर, ये लड़का इशारा करके हमें कुछ बताने की कोशिश कर रहा है, आपको कुछ समझ आया? सर, ये कौन सी जगे है, सेफ तो है ना? इसी जेल के निचे एक बेस्मेंट है, ये यहाँ सेफ है, आज रात वो यहीं रहेंगे, कुमार, सर, बेस्मेंट की लाइट्स ओफ कर दो, उके सर, उन्हें आराम से सोने दो, का सब्सक्राइट कर दो, ये ज менोडिया थाईट्वरान वाँ पादी लाइट। एली शहेंगे में में आरामूआख टाएट एली बाटी नाड़िका पर बेस्मेंट को कर दो, शूसने शो एक बेस्ट ओएटमेंट क्यों अजिखर मेंटी लिएट।, एली गीच़क जाए पिलो अद्रक वाली है पियो थाइंक यू फो बिलीविंग इन ने आप उन्हें अपनी निगरानी में रखेंगे तो I'm sure उन्हें कुछ नहीं होगा इस मैं ड्यूटी रचना उस वकील के मरने के बाद मैं कोई चांस नहीं लेना चालता सर उस वकील के डेथ केस में कोई प्रॉग्रिस होई उसकी इन्वेस्टिकेशन चल रही है उस पर बहुत कर्स था और परिशान होने की वज़ा से उसने सुिसाइड कर लिया सर उस ब्रिज की यूचन का और इन सब लगों की मौत का कोई कनेक्शन हो सकता है सर इन्वेस्टिकेशन चल रही है रजना अभी प्रॉट प्रॉट सर कुछ गड़बर है सर प्लीज अंदा चलिए जा रहा है मुझे डर लग रहा है सर अब हम क्या करेंगे सर करने की कोई बात नहीं है लाइट सॉन का हाँ हाँ कर देतों शक्ति को बला लो हाँ हाँ सर आज प्रॉट प्रॉट रहाँ है अरे मान क्यों रहा है सर आपने बुला है शक्ति वो दोनों आपस में जगड रहे हैं जाओ उन्हें कंड्रोल करो क्या हुआ रे कमीने जिस थाली में खाता उसी में छेट करता है माना जाता है मुझे अरे आखिर मेंने किया किया है राजू ए राजू सर ये दोनों आपस में लड़ क्यों रहे है ना बोला था तू डलने ने को ना बोला था कौन है तू तेरी बाँ ट्रभा कर रख जल्दी करो सर्विलेंस रूम में आओ क्या कर रहो अब तक दर्वासा क्यों ही खुला ला मुझे तो मैं ट्राइ करता हूँ क्या हो गया सर ये लोग लड़कियों रहे हैं तुम यहीं रुको मैं देखता हूँ आप रुकिये सर मैं जाके देखता हूँ है यू शो आज सर समालना हूँ प्रभाग कर जाओ और उन्हें जल्दी रोको आमें जा रहा हूँ सर यहां दर्वादा नहीं खुल रहा है कर दो यहां नहीं चोड़ूंगा नहीं चोड़ूंगा नहीं चोड़ूंगा नहीं चोड़ूंगा अगर दर्वासा ने खुल रहा है तो दर्वासे को तोड़ दो एक असेज़िक है जलो पिछो पूल दर्वादा जाम होगे हम लोग कोशिश के रहे खुल नहीं रहे है तुम लोग कर क्या रहे हो तू नहीं बजेगी, तू मरेगी, मैं तुझे बहाँ डालूगा ज़स्ट मुवव चलो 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 शक्ति गेट हो जल्दी जी सर, ये तो लोके सर और इसकी चापी भी अलग है हमारे पास टाइम नहीं है सर, जाड़ी कीजिये, लगता है वो बेहुश हो गया तारे को तोड़ दो, रश्णा, तुम सुन रही हो तुमारी अवास नहीं आनी है रश्णा, मेरी बात का जवाब दो जालो सर, तुम ठीक तो हो ना? सर वो मुझे घुर रहां और मुझे मारने की दंकी दे रहा है कौन घुर रहा है चवाब तो रश्णा, सर, सर, पीशे दे के सिर, सर, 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 रही को नहीं है पाफ ठालो रोड अ, टोर ठालो तुरो। बड़र講व कर दालो टोर। सुल्सटे है, रेस्टे हरं पकड़। तो कुछ ने हो गाँ तुम्हें रिभाँ कर चल्दी हो भखड़ो इसे कीचो इसे कास के पगड़ो जसके आए अब भच डल लगारा सर्थ पोलिस आगे खो अजो डॉस ले ग़रा हूंग पर आए यह सर यह लीजिया सर ने जर निया रहा है किदर है सर यह देकिस ताला खुल खुल किया है ताला कुल केस तुखोलो उना चलदी है अधरा टबन करो जरना पषिस sed comment 0 Piya these two하게 नोफिस बागला से तुन हमार को सस्पटेंट पारा जेए सबस्टे प्रभाकर उस तरफ, ये सर सर मेरी बाद पान लीजिये सर सर पहार रहे सर सर प्रभाकर सर एल्प नी मेरी बाद एल्प सर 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 प्रिश सर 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 एपलीज सर्ण प्रिजे भैजिए है और मेंचनें लग रहां प्लीज दोरो मततरे प्लीज मैं भी बैचालीजियू मुझेधिव कुछ नहीं होगा हम है ना? सर्षर जरा संहल कर और नड़टो रभाकाव हुँँई दन्या हो गया मैं इद का चांद हो गई हो तुम का चांद नेन तक्राइज का अट सब्सक्राइज करें वाद करें थाव कि अगीज थाव दृश्फ ॅड्य। बिल्सक्ताइब िलिए जब आचे कि इसल कियो दोड़ा है, सब ढ़ा कने ना से लिए। I'm sorry, Aditya किसलिए? कई दुनों से मैंने तुम्हें परिशान किया पिछले एक हफते से लगता है तुम मुझे अपना नहीं समझती और इसलिए तुम जरूर मुझे से कुछ छुपा रही हो नहीं बताना तो मत बता लेकिन इतना याद रखो कि बुरे वकपर हमेशा अपने ही काम आते हैं और जानती हो कितनी फिक्र हो रही थी तुम्हारी तुम्हें कोई परिशान कर रहा है क्या कोई पीछे पड़ा हुआ है नहीं मैं ठीक हूँ मुझे कोई परिशान नहीं कर रहा सर्थ थोड़ा बहुत काम का प्रेशर है ठीक है छोड़ो इन बातों को तुम्हारे प्रेशर को कम करने के लिए मेरे पास एक तौफ़ा है भूल गई अरे तुमने आर के पुरम फ्लाइवर पर हुए एक्सिडेंट्स की रिपोर्ट मांगी थी ना ये वाई है तुमारी स्टोडी के लिए चलो अब तो मुस्कुरा दो जो तुम्हें चाहिए था वो तुम्हें दे रहा हूँ अरे यार ये प्रिमा जी मुझे जब देखो काम चिपकाती रहती मुझे जाना होगा सॉरी यू टेक केर ओके हाँ प्रिमा जी स्विनल पर यह आ रहा हूँ पॉस करो अब दूसरा कैमरा दिखाओ सब मरेंगे तुमारे सामने लड़ाई होती रही तुमारे ही सामने गोली चली और वो मर गए सर्फ दो दिन में तीन लोग मारे गए वो भी पुलिस वालों के सामने कल ही मैंने तुम्हें वर्सएद के ओड़न्स फॉल होंगे फिर भी तुमने मेरी बात नहीं मानी I'm sorry sir, कुछ तो गड़बड है, कोई तो ऐसी शक्ती है जो ये सब करवा रही Stop it night, जो तीन लोग मरें उनमें बस दो ही connections है पहले हो तुम, दूसरी तुमारी friend, रचना तुम लोग वहां क्या कर रहे थे, खड़े-खड़े तमाशा देख रहे थे अब तुम तीनों पर inquiry commission बैठेगा, समझेए किसी की गलादी नहीं है sir, सारी जिम्मेदारी मैं लेता हूँ Sir जाओ, ये सर एंक्वारी पूरी होने तक, you are suspended थो है रिदेश हाँ मेरा नम रशना है मैं टाइम्स ऑफ इंडिया में काम करती हूं मुझे आपसे कुछ बात करनी है मैं आर्क्योपूरं फ्लावर पर होने वाले एक्सिडेंस पर एक स्टोरी तयार कर रही हूँ उस सिलसने में आप से बात करनी है माया और मेरी लव मैरेज हुई थी जर्ना हमारी बीटी थी, वो फर्स्ट डेड में थी मेरी वाइफ भी जॉब करती थी हमारी जिंदिगी सुखुन से गोजर रही थी रोश शाम को घर लाटने के बाद मैं जर्ना के साथ गंटों खेला करता था यही लाइफ थी, सब अच्छा चल रहा था हमारी बेटी है, हम सब की दुनिया थी फिर बहुत सब, सब कुछ खतम हो गया I'm sorry, sir उस दिन जर्ना का बद्दे था माया उसको शॉपिंग पे ले जाना चाहती थी जर्ना बहुत ज्यादा खुश थी वो नौ मार्च का दिन था सर, उस एक्सिडेंट के बारे में कुछ बताएंगे आखर उस रात हुआ क्या थी पुलिस ने राश ट्राइविंग कहकर केस को बंद कर दिया माया समाल कर ड्राइव किया करती थी मैं जानता हूँ लेकिन एक्सिडेंट की रात को एक कार उस फ्लाइओवर से गुजरी थी उसी कार ने एक्सिडेंट कर दिया ट्राफिक क्यामरा में उस कार की फोटो रिकार्ड भी हुई थी पर पुलिस ने कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं की एक रात में सिर्फ एक रात में पुरी फैमली खो दी I'm really sorry sir मुझे आपको ये सब याद नहीं दिलाना चाहिए था कोई बात नहीं इसमें आपकी कोई गलती नहीं हाई रचना पुलिस टेशन से मुझे पता चला I'm sorry मेरी वज़ा से आपको ये सब जेलना पड़ रहा है नहीं कोई बात नहीं वैसे केस तो चली रहा है सब ठीक हो जाएगा पर मुझे बहुत बुरा लग रहा है डोंट फिल बैट ये सब तो होता रहता है कल रात वहाँ ऐसा क्या हुआ सर रिपोर्ट से पता चला कि उन्होंने ड्रग्स ले थी हो सकता है उसी का सरो सर आज मैं रितेश नाम के कादमी से मिली थी फ्लाइवर पर हुए आक्सिडेंट में उसने अपनी फैमिली खो दी ये फ्लाइवर तुम्हारे दिमाग से निकली नहीं रहे एक मिनिट ये देखे सर रितेश की वाइफ और उसकी डॉटर रोड आक्सिडेंट पे मारे गए थे सर वो यहाँ अकेला रहता है सर उसकी बातों में कुछ बहुत ही अजीब था सर आपको इन्वेस्टिकेशन करनी चाहिए लचना आपस अब बहुत हो गया इस केस में ऐसा कुछ भी नहीं है जो तुम कहना चाहती हो सर ये मौतें आपस में जुडियें आप भी जानते हैं सुन्दर की मौत, वकील की मौत और उन दोनों बाइक वालों की मौत में शक्की सुईस सिर्फ और सिर्फ तुम पर जा रही है पता है मैं इसमें शामिल नहीं हुसा ये मैं जानता हूँ पर बाकी तो नहीं जानते न तुम फंस चाहोगी सालों तक पुलिस स्टेशन और कोट के जकर काड़ोगी फाइनली वो तुम्हें ही कातिल ढहराएंगे सर, उस फ्लाइवर पर जो भी यूटर्न ले रहा है वही मर रहा है और आप कह रहा है कि मुझे चुप रहना चाहिए रचना, मैंने बहुत सी मौते देखी बाद में कुछ नहीं होता और तुम्हें भी यही मान कर चलना चाहिए हलो प्रभाकर कुछ सवानों के जवाब तुम्हारे लिए चानने वा हो सकते हैं अब मैंने ये केस छोड़ दिया तुम्हारी मदद नहीं कर बाऊंगा कर दो प्रभाइश ठाज़ अजया झाल सर यह यूटरन केस की पूरी फाइल है थांक यू प्रबागर सर मुझे लगता आप बिल्कुल ठीक कर रहे हैं चलो तुम्हें तो यकिन है कर दोग्या कर दो कर दो नूदिए प्राइल के जिए उए दो अर्म प्राइब एक हैं थाइल अपैंना आज मैं तो यूढ़ प्राइब किस बच्छ दोलिए इना स्वाब का बिल्कुल को दोग्या कि उूब अटर भी प्पाल लिए और आपना है क्या हुआ पिटा इतनी रात को फोन किया सब ठीक है ना हाँ मा सब ठीक है शादी के लिए लड़का मिला है या अभी तक ठूंडी रही है फिर से ड्रामा शुरू मत करो मा खाना खाया बस अब तरी वारात में जी भर के खाऊंगी पापा कैसे है यहीं पड़े खराटे ले ल मापा ठीक है मैं चीको तेरा टॉगी भी चीक है और कुछ पूछना है मा मुझे बहुत डर लग रहा है अर्चु कुछ गडबर है क्या हुआ बेटा है जवाब दे मा मुझे बहुत अकेला पन लग रहा है इसलिए कॉल किया इसलिए तो कहती हूं शादी कर ले शादी कर ल मा अभी बात वहाँ तक नहीं पहुची है तो कहा तक पहुची मैं उसे पसंद करती हूं और वो भी मुझे बहुत पसंद करता है जी जल मैं बताना क्या बात हुई तुपढ़ी लिखी है सुंदर है तुझे कौन मना करने वाला है तिया लेके ठूड़ेगे ना तो भी नह मिलेगी तुझ्टे सी लडगी मामा बस करो यह डायलोग्स माणने बंद करो मैं फोन रखती हूं बाई आप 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 कर दो कि युँ हाल झाल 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 झाल